हेलो फ्रेंज, हेल्टी रसुजी में आपका स्वागत है, आज हम बनाएंगे सूजी के बड़े सूजी के बड़े बनाने के लिए हमने केक कटोरी सूजी ली है, आधी कटोरी डही लिया है एक चुथाई चम्मच बेकिंग पौडर लेंगे आधा चम्मच या स्वादमसाद लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच चांट पसाला, दो हरी मिर्च बारी कर्टी वी, दो चम्मच हरा धनिया, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच नमक या स्वादमसाद नमक सबसे पहले हम सूजी को बाउल में डाल देंगे सूजी इसका आदा हमने दही लिया है सभी चीजों को डाल देंगे हरी मिर्च, धनिया, अद्रग, धनिया पाउडर, जीरा, लाल मिर्च, नमक, चार पसाला, सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे बेकिंग पाउडर हम बाट में डालेंगे इसमें हम दो चम्मच की वराबर पाई डालेंगे जादा पतला नहीं करेंगे हमें इस बेटर को जादा पतला नहीं करना है यह तो हमें बड़ा बलानी में थोड़ी सी परिशानी आईगी सूजी को हम 20 मिनट ढपके रखेंगे उसके बाद बेड़े बनाएंगे इसमें हम बेकिंग पाउडर डाल देंगे और यह कालिमेट पाउडर एक चुछाई चम्मच इसे टाम डालेंगे इन दोरा चीज़ों को मिक्स कर देंगे इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और हाथों पर थोड़ा थोड़ा टेल लगा देंगे इसमें इतना साईज का आपको बड़ा बनाना आपसे साईज का आप बैटल ले लें इसको बलोग करेंगे इस तरह से कर देंगे और पानी का हात लगाएंगे फिंगर पर और इसको बीच मैंसे इस तरह से बड़ा सा बहल कर देंगे देखिए इस तरह से और इसको कड़ाय में हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया था तेल हमारा गरम हो चुका है को दीरे से तेल में डालते हैं इस तरह से बना लेते हैं बड़ो को हम मीडियम ग्यास पर ही मीडियम आज पर ही तलेंगे अगर हम आज तेज कर देते हैं तो अंदर से बड़े हमारे कच्चे रह जाते हैं इस तरह से गोल कर लीजिए इसको भी डाल देते हैं इस तरह से बड़ो कर दो देते हैं दोनों तरब से पलट पलट कर चलेंगे बड़े बन करके तयार है इसे लिकाल लेते हैं बहुती स्वाधिस्ट कुरकुरे बड़े बन कर तयार हुए हैं आप इन्हें बनाईए मंद पसंद चटने के साथ खाईए सामबर के साथ खाईए आप इन्हें एक बार जरूर ट्राइ कीजिए अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आये तो प्लिस सस्क्राइब जरूर कीजिए लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ सेर कीजिए हम मिलते हैं इन्हें वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ ठैंक यू